आप सभी को नए कैलेंडर वर्ष 2024 की शुभकामनाएँ। आज कैलेंडर ईयर 2024 का पहला दिन है और हम आशा करते हैं कि आने वाले दिन निवेश से लिहाज के आपका बेहतर हो। चूँकि कैलेंडर ईयर 2023 समाप्त हो चुका है और 2024 कैलेंडर ईयर शुरू हो चुका है, तो आज हम चर्चा करेंगे दो बातों पर कैलेंडर ईयर 2023 के बारे में। सबसे पहला सबसे पहला बात करेंगे कैलेंडर ईयर 2023 में वो कौन से 10 फंड हैं जो निवेशकों के आँखों का तारा रहे निवेश के लिहाज से, और दूसरा ये भी देखेंगे कि वो 10 फंड जो हमने शॉर्टलिस्ट किए हैं, जो इन्वेस्टर्स की आँखों का तारा रहे हैं, क्या वो अपने रेस्पेक्टिव सेगमेंट में एक साल में कैसा परफॉर्म किया। और इन 10 फंड को शॉर्टलिस्ट करने के लिए हमने इक्विटी फंड जैसे large cap, mid cap, small cap, multi cap, flexi cap, ELSS, contra fund, focused fund, value fund, thematic fund, balance advantage fund, dynamic assets allocation fund और हाइब्रिड एग्रेसिव फंड में से शॉर्टलिस्ट किया है। सबसे पहले हम चर्चा करते हैं उन 10 फंड्स की जिसको हमने शॉर्टलिस्ट किया है, जो निवेशकों को आँखों का तारा रहा। इसका मतलब वो 10 फंड जिसने कैलेंडर ईयर 2023 में सबसे अधिक फंड को मोबिलाइज किया। उसमें सबसे पहला फंड है पराग फ्लेक्सी का, पराग पारिख का flexicap फंड, जिन्होंने अठारह हजार नौ सौ उनचास पॉइंट वन करोड़ फंड मोबिलाइज किया है। दूसरा है निप्पॉन का smallcap फंड, जिन्होंने सत्रह हजार दो सौ बासठ पॉइंट थ्री करोड़ फंड मोबिलाइज किया है। तीसरा है एच डी एफ सी का midcap फंड, जिन्होंने सोलह हजार पाँच सौ बाईस पॉइंट फाइव करोड़ फंड को मोबिलाइज किया है कैलेंडर ईयर 2023 में। S B I arbitrage fund पंद्रह हजार तीन सौ अड़तालीस करोड़, कोटक इमर्जिंग फंड तेरह हजार दो सौ अड़सठ पॉइंट दो करोड़ फंड को मोबिलाइज किया है इन्होंने पिछले कैलेंडर ईयर 2023 में। एच डी एफ सी का flexicap बारह हजार चार सौ संतावन करोड़, एस बी आई का कंट्रा फंड दस हजार नौ सौ चौरानवे करोड़ और एच डी एफ सी का smallcap फंड दस हजार तीन सौ टू पॉइंट वन करोड़, आई सी आई सी का ब्लू चिप फंड सात हजार सात सौ पचासी पॉइंट जीरो टू करोड़ और एच डी एफ सी का बैलेंस एडवांटेज फंड 25.34% दिया है। यदि इन सारे 10 फंड को देखें तो एक्सेप्ट एसबीआई आर्बिट्रेज फंड जिनका की परफॉर्मेंस 5.36% ही है लास्ट वन कैलेंडर ईयर में, बाकी सबका परफॉर्मेंस में काफी बेहतर लगता है। और सबसे अधिक हम देख पा रहे हैं कि निप्पॉन smallcap का 49.85% है और यदि एसबीआई आर्बिट्रेज फंड को छोड़ दें तो सबसे कम 30.01% ये H D F C flexi cap fund का नहीं, इससे भी एक और कम है 25.34% एच डी एफ सी का बैलेंस एडवांटेज फंड। हालाँकि मैंने बताया कि एक S B I arbitrage fund को छोड़ के बाकी सारे फंड्स का performance last one calendar year में मीन्स 2023 में काफ़ी इंप्रेसिव दिख रहा है। लेकिन ये फंड का परफॉर्मेंस अच्छा होना या बेहतर होना, ये हमेशा ये आइसोलेशन में हम डिसाइड नहीं कर सकते जब तक इसकी तुलना हम कोई बेंचमार्क से ना करें। अब यदि इन फंड्स का परफॉर्मेंस को कंपेयर करें विद द रेस्पेक्टिव सेगमेंट्स, तो हम देखते हैं कि पराग पारिख का flexicap कैप फंड जिन्होंने 36.63% का Return दिया है, ये अपने फंड में रैंकिंग के लिहाज से 32 फंड में से थर्ड रैंक पे है। वहीं बात करें यदि निप्पॉन smallcap की, तो इस, हम देखते हैं कि 49.85% इन 10 फंड में सबसे अधिक परफॉर्मेंस दिया है, लेकिन इनकी रैंकिंग जो है अपने सेगमेंट में वन ईयर के बेसिस पे 24 फंड ऑलरेडी smallcap में आप एक साल पुराने फंड हैं और जिसमें से इनका रैंक फिफ्थ है। यदि H D F C mid cap की बातें करें, यहाँ भी 45.31%, it's very impressive return, but it's his ranking is at 4, 29 fund में से इनका चौथा रैंक है। और S B I arbitrage fund जिनका 5.36% Return है और हमें लगता है कि ये Return तो बहुत बेहतर नहीं दिख रहा है, लेकिन अपने सेगमेंट में ये टॉप रैंक पे है। 24 फंड में से टॉप रैंक पे ये S B I arbitrage fund है। मीन्स आर्बिट्रेज फंड्स का जो परफॉर्मेंस होता है, जो Return होता है, वो ये काफी बेहतर Return है। अदरवाइज 3%, 4%, साढ़े चार परसेंट के आसपास भी इसके Return आते हैं। अब बात करते हैं कोटक इमर्जिंग फंड की। 31.96% इनका वन ईयर का परफॉर्मेंस है और इनका परफॉर्मेंस देखिए, इनकी रैंकिंग देखिए, 29 फंड में से 29 फंड में से ट्वेंटी फिफ्थ पोजीशन है। इसका मतलब कि कोटक इमर्जिंग फंड जिस भी ये midcap सेगमेंट का फंड है, इस सेगमेंट में काफी अच्छे अच्छे, इनसे अच्छे अभी, अ, इनसे नीचे 4 ही फंड हैं और इनसे नीचे 24 फंड और का परफॉर्मेंस, अ, लास्ट वन ईयर के परफॉर्मेंस के बेस पे काफी बेहतर है, इनसे अच्छा है। H D F C flexi cap की बातें करें 30.01%, ये भी 32 फंड में से इनका रैंक 13 है, ये भी बहुत अच्छा रैंकिंग नहीं दिख रहा है मुझे। S B I Contra 38.48%, yes ये बिल्कुल है, तीन ही फंड हैं कंट्रा फंड में जिसमें इनका टॉप रैंकिंग है। और H D F C small cap 35.78%, और हम देखते हैं कि आज के दिन में smallcap के 24 फंड हैं, इनमें से इनकी रैंकिंग नाइन्थ है। आईसीआईसीआई ब्लू चिप 26.76%, इनकी रैंकिंग 32 फंड में से 7वीं रैंक है, काफी अच्छा रैंक दिख रहा है इसमें। और H D F C balance advantage fund जिनका कि परफॉर्मेंस लास्ट वन ईयर का 25.34% है और ये 20 फंड में से ये टॉप रैंक पे है। अब देखें, यदि जैसे हम बात कर रहे थे निप्पॉन smallcap की 49.85%, काफी अच्छा लिख रहा है, 50% के आसपास Return वन ईयर का, it's very good return. Means 10,000 यदि लगाए होते आप तो एक साल में ये 15,000 के आसपास हो गया होता। लेकिन जनाब इनकी रैंकिंग 5 है 24 फंड में से, इसका मतलब चार फंड कोई और भी ऐसे हैं जिनका परफॉर्मेंस 49.85 परसेंट से अधिक है। सो, हम आइसोलेशन में किसी फंड को ये, को का वन ईयर का परफॉर्मेंस देके ये बता नहीं सकते ये फंड काफ़ी बेहतर है या खराब है, है जब तक इसकी तुलना उसके रेस्पेक्टिव और फंड से ना करें। नंबर एक, ये एनालिसिस जो भी किया है हमने, ये वन ईयर के परफॉर्मेंस और उसी की रैंकिंग है, कोई जरूरी नहीं है, बिकॉज हम हम हमेशा बात करते हैं कि इन्वेस्टमेंट जो है इसका लॉन्ग टाइम होरिजन के लिए होना चाहिए, it must be eight year ten years के आसपास। तो एक साल में जो बहुत अच्छा करता है, जो खराब करता है, उससे ये डिसाइड नहीं कर सकते ये फंड बहुत अच्छा है या बहुत खराब है। हालांकि हम एक एक इमेज बनाते हैं उस फंड्स का कि ये फंड बेहतर है कि नहीं बेहतर है। सो यदि फंड को सिलेक्शन करना है तो वन ईयर के परफॉर्मेंस पे आप फंड को फाइनली सिलेक्ट नहीं करें, इनका और भी time horizon five year, three year, ten year के टाइम होरिजन में ही परफॉर्मेंस और रैंकिंग देख के आपको फंड सेलेक्ट करना चाहिए। नंबर दो, अब इन दस फंडों में से जो निवेशक के तारे थे जिनमें सबसे अधिक फंड मोबिलाइज हुआ था, यदि इनके सेगमेंट की यदि बातें करें इस, इस दस फंड में से, तो हम देखते हैं इसमें से दो फंड जो हैं, पराग फ्लेक्सी और एचडीएफसी फ्लेक्सी, ये flexicap के सेगमेंट के फंड हैं। और यदि बात करें हम smallcap की, तो smallcap में भी दो हैं, निप्पॉन smallcap और एचडीएफसी का smallcap, Nippon smallcap पांच पोजीशन और ये नाइन्थ पोजीशन। और यदि बातें करें हम midcap फंड की, midcap के भी दो फंड हैं, एचडीएफसी midcap और कोटक इमर्जिंग का midcap, जबकि एचडीएफसी का midcap का काफी अच्छा परफॉर्मेंस है, फोर्थ पोजीशन है उनतीस रैंक में से। लेकिन Kotak emerging despite the fact कि उनका वन ईयर का परफॉर्मेंस 31.96 परसेंट है, ये पच्चीसवां पोजीशन है उनतीस फंड में से। और बाकी जो भी फंड हैं जैसे एसबीआई आर्बिट्रेज, ये भी एक फंड है, एसबीआई कंट्रा अपने सेगमेंट का अकेला fund, HDFC sorry ICICI blue chip जो largcap सेगमेंट का फंड है ये भी अपने सेगमेंट में अकेला, और एचडीएफसी बैलेंस एडवांटेज जिनका 25.34 परसेंट है और अपने सेगमेंट में टॉप रैंक पे है, ये भी एक अकेला फंड है। इसका मतलब 10 फंड में से दो फंड फ्लेक्सी के, दो फंड smallcap के, दो फंड midcap के और एक एक fund SBI arbitrage fund के, कंट्रा फंड के, largcap फंड के और एचडीएफसी बैलेंस एडवांटेज फंड के। ये वीडियो कंक्लूड होने के पहले मैं एक चीज और भी बताना चाहता हूं कि मैं फिर रिपीट कर रहा हूं कि वन ईयर के परफॉर्मेंस और उसका रैंकिंग के लिहाज से फंड को सिलेक्ट करते ही नहीं करें, ये आपको एक ओवरव्यू देने का प्रयास किया गया है। Thank you.